सिंपली मैंने लिख लेना है how to download Chrome. तो इसके बारे में आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। ये देखिए, आप यहाँ इन सब को कॉपी करते हैं जो भी आपके वीडियो के रिलेटेड हो। सपोज़ करें मैं यहाँ से एक कॉपी कर लेता हूँ ये वाला, और यहाँ आपने अपने नोट में सेव कर लेना है। यहाँ मैं यहाँ पे मैं क्लिक कर लूँगा और मैं यहाँ सेव कर लूँगा। आपने प्लस वाले निशान पे दबा लेना है और वहाँ आपने लिख लेना है ऊपर में टाइटल, यानी ये टाइटल के बारे में है, सॉरी टाइटल। तो जब आप यहाँ ये सेव करेंगे तो आप दोबारा अपने YouTube पे चले जाएंगे और वहाँ से दूसरे ऑप्शंस को भी कॉपी करके अपने साथ सेव कर सकते हैं। तो जैसा मैंने दूसरा अब कॉपी वहाँ से, तो मैं यहाँ ढूंढ लूँगा क्लिक करके किसी भी चीज़ ये लेंगे। हाँ चलो यहाँ से कोई भी चीज़ कोई भी से आपने यहाँ कॉपी यहाँ से कॉपी कर लेना है how to download Chrome. तो मैंने ये कॉपी कर लिया है और दोबारा अपने नोट में सेव कर लेना है। जिस वक्त आप अपनी वीडियो डाउन अपलोड करेंगे तो उस वक्त आपने इनको टाइटल में रख लेना है। याद रखें टाइटल बहुत लंबा नहीं होना चाहिए। हाँ बस इतना ही काफ़ी। तो ये आप जब सेव करेंगे तो इसी तरह आप अपने YouTube में जब वीडियो अपलोड करेंगे तो इसको टाइटल में डाल लेंगे। अब आप बार आती आते हैं description की, तो आपने उसी तरह YouTube में चले जाना है और जब YouTube पे हम आएंगे तो सर्च में आपने अपनी वीडियो के रिलेटेड कोई भी वर्ड्स लिख लेना है। जैसा मैंने पहले बताया कि how to download Chrome, तो मैं यहाँ लिख लूँगा सॉरी क्रोम सी H R O M E हाँ तो क्रोम आप जैसे लिखेंगे तो ये देखिए आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। तो आपने यहाँ से इसी को भी कॉपी कर लेना है। बहुत सारे description में आप 500 वर्ड्स लिख सकते हैं, तो आप यहाँ से भी कॉपी कर लें और मज़ीद देख लें और यहाँ से आप कॉपी कर सकते हैं और अपने आप और अपने साथ सेव कर सकते हैं। तो इससे आपकी description में अच्छी और अच्छे मौजू पे आपके अच्छे मौजू पे आपके साथ बहुत सारे डिस्क्रिप्शंस आ जाएंगे। तो यहाँ से ये देखें, याद रखिए अपने description में अपनी वीडियो के बारे में कुछ लाइन ज़रूर लिखने हैं, जिन्हों जिस तरह इन्होंने लिखा है। तो आपने अगर यहाँ से कॉपी कर लेना है या टाइट जहाँ से भी आपने कॉपी कर लेना है और अपने साथ सेव करके uploading के दौरान आपने description में पेस्ट कर लेना है। तो इसी तरह आपके साथ आपकी uploading में ये भी ऐड कर लेना है, तो आपकी वीडियो अच्छी और viral हो जाएगी। TITLE और description बहुत लाजमी होता है और अच्छी तरह इसको लिखना होता है। TAGS अगर आप शामिल करना चाहते हैं तो वो भी अच्छी बात है, लेकिन अगर आप नहीं करना चाहते तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। टैग का भी यही तरीका है, आपने सिंपली अपनी YouTube में चले जाना है और अपने वीडियो के रिलेटेड जितनी भी वर्ड्स है उसको आपने लिख लेना है और अपने you video के बारे में वहाँ से कॉपी कॉपी करके अपने साथ सेव कर सकते हैं। तो इस तरह मैंने दूसरा भी description अपने साथ सेव कर लिया होगा। तो इस तरह आप description सेव कर लेंगे और यहाँ से आप दोबारा कॉपी करके अपनी description वीडियो की description में पेस्ट कर लेंगे।
तो viewer, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.